तो आप अपने पीसी को किन किन मेथड से ठंडा कर सकते हो? सबसे बेसिक मेथड जो है वो है एयर कूलिंग का, जिसके अंदर आपका स्टॉक कूलर सबसे बेसिक है, जो कि जनरली हम लोअर एंड बिल्ड्स में यूज करते हैं। उसके बाद आते हैं थोड़े चीप से लेके हाई एंड तक के एयर कूलर, जिनको कि आप अपने किसी भी बिल्ड के अंदर इजीली यूज कर सकते हो। अगर आपका बिल्ड थोड़ा सा महँगा है तो आप जनरली लिक्विड कूलिंग प्रीफर करोगे, जिसके के अंदर हमारा सबसे बेसिक और चीप मेथड आता है, वो आता है AIO का, यानी कि all in one liquid cooler, जो कि आपको कॉर्सेयर, कूलर मास्टर जैसे ब्रांड्स की तरफ से देखने को मिल जाएगा। अगर आप थोड़ा सा और खर्चा कर सकते हो तो आप कस्टम लिक्विड कूलिंग की तरफ जा सकते हो, जहाँ पे सस्ते में आप जो है वो सॉफ्ट ट्यूबिंग करवा सकते हो अपने पीसी के अंदर। अगर महँगा थोड़ा करना चाहो तो आप हार्ड ट्यूबिंग करवा सकते हो। और इसके बाद आता है एक्सट्रीम टेरिटरी, जिसके के अंदर आपको नेगेटिव टेम्परेचर देखने को मिलते हैं। यहाँ पे हमारी बेस लाइन होती है ड्राई आइस, जो कि आपको माइनस फिफ्टी से माइनस सेवेंटी डिग्री का टेम्परेचर दे देगी। अगर आपको उससे भी ठंडा करना है पीसी को तो आप लिक्विड नाइट्रोजन यूज कर सकते हो, जो कि आपको माइनस वन हंड्रेड नाइनटी सिक्स के आसपास आपके CPU को ठंडा कर देगी। अगर आपको इससे भी ज्यादा अपने पीसी को ठंडा करना है तो आप लिक्विड हीलियम यूज कर सकते हो, जो कि माइनस टू हंड्रेड से भी नीचे जो है वो आपके CPU को ठंडा कर देगी।